विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत गणराज्य के दस दसवें क्रम के सातवें व्यक्ति प्रधानमंत्री थे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। उनका शासन एक साल से कम चला, 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 तक। विश्वनाथ प्रताप सिंह, जन्म 25 जून 1931, दैया राजघराना, राजा मांडा, कोराम के निकट, मांडा, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश, मृत्यु 27 नवंबर 2008, दिल्ली। विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत के आठवें प्रधानमंत्री थे। राजीव गांधी सरकार के पतन के कारण प्रधानमंत्री बने विश्वनाथ प्रताप सिंह ने आम चुनाव के माध्यम से 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को यह पद प्राप्त किया था। सिंह प्रधानमंत्री के रूप में भारत की पिछड़ी जातियों में सुधार करने की कोशिश के लिए जाने जाते हैं। विद्यार्थी जीवन। विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत गणराज्य के दस दसवें क्रम के सातवें व्यक्ति प्रधानमंत्री थे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। उनका शासन एक साल से कम चला, 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 तक। विश्वनाथ प्रताप सिंह, जन्म 25 जून 1931, दैया राजघराना, राजा मांडा, कोराम के निकट, मांडा, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश, मृत्यु 27 नवंबर 2008, दिल्ली। विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत के आठवें प्रधानमंत्री थे। राजीव गांधी सरकार के पतन के कारण प्रधानमंत्री बने विश्वनाथ प्रताप सिंह ने आम चुनाव के माध्यम से 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को यह पद प्राप्त किया था। सिंह प्रधानमंत्री के रूप में भारत की पिछड़ी जातियों में सुधार करने की कोशिश के लिए जाने जाते हैं। राजनीतिक जीवन। विश्वनाथ प्रताप सिंह को अपने विद्यार्थी जीवन में ही राजनीति से दिलचस्पी हो गई थी। वह समृद्ध परिवार से थे, इस कारण युवाकाल की राजनीति में उन्हें सफलता प्राप्त हुई। उनका संबंध भारतीय कांग्रेस पार्टी के साथ हो गया। उन्नीस सौ उनहत्तर से 1971 में वह उत्तर प्रदेश विधानसभा में पहुंचे। उन्होंने उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री का कार्यभार भी संभाला। उनका मुख्यमंत्री कार्यकाल 9 जून 1980 से 28 जून 1982 तक ही रहा। इसके पश्चात वह 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को केंद्रीय वाणिज्य मंत्री बने।
विश्वनाथ प्रताप सिंह राज्यसभा के भी सदस्य रहे। 31 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को वह भारत के वित्त मंत्री भी बने। भारतीय राजनीति के परिदृश्य में विश्वनाथ प्रताप सिंह उस समय वित्त मंत्री थे जब राजीव गांधी के साथ में उनका टकराव हुआ। विश्वनाथ प्रताप सिंह के पास यह सूचना थी कि कई भारतीयों द्वारा विदेशी बैंकों में अकूत धन जमा करवाया गया है। इस पर वीपी सिंह अर्थात विश्वनाथ प्रताप सिंह ने अमेरिका की एक जासूस संस्था फेयरफैक्स की नियुक्ति कर दी ताकि ऐसे भारतीयों का पता लगाया जा सके। इसी बीच स्वीडन ने 16 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी को यह समाचार प्रसारित किया कि भारत के बोफोर्स कंपनी की 410 तोपों का सौदा हुआ था, उसमें 60 करोड़ की राशि कमीशन के तौर पर दी गई थी। जब यह समाचार भारतीय मीडिया तक पहुंचा, यह समाचार संसद में मुद्दा बनकर उभरा। इससे जनता को यह पता चला कि 60 करोड़ की दलाली में राजीव गांधी का हाथ था। बोफोर्स कांड के सुर्खियों में रहते हुए उन्नीस सौ नवासी के चुनाव भी आ गए। वीपी सिंह और विपक्ष ने इसे चुनावी मुद्दे के रूप में पेश किया। यद्यपि प्राथमिक जांच पड़ताल से यह साबित हो गया कि राजीव गांधी के विरुद्ध जो आरोप लगाया गया था वो बिल्कुल गलत तो नहीं है, साथ ही ऑडिटर जनरल ने तोपों की विश्वसनीयता को संदेह के घेरे में ला दिया था। भारतीय जनता के मध्य यह बात स्पष्ट हो गई कि बोफार्स तोपें विश्वसनीय नहीं हैं, तो सौदे में दलाली ली गई थी। इससे पर्दाफाश के कारण राजीव गांधी ने वीपी सिंह को कांग्रेस से निष्कासित कर दिया। चोरों को सजा तो देनी ही थी, जनता ने राजीव गांधी को अपने किए की सजा दी और सत्ता से निष्कासित कर दिया। राजीव गांधी के कारण अफसरशाही और नौकरशाही भ्रष्ट हो चुकी थी। उच्च स्तर पर भ्रष्टाचार के दावे ने भारत के सभी वर्गों को चौंका दिया। वीपी सिंह के खुलासे सत्य साबित हुए। वीपी सिंह ने चुनाव की तिथि घोषित होने के बाद जनसभाओं में दावा किया कि बोफोर्स तोपों की दलाली की रकम लोटस नामक विदेशी बैंक में जमा कराई है और वह सत्ता में आने के बाद पूरे प्रकरण का खुलासा कर देंगे। कांग्रेस में वित्त एवं रक्षा मंत्रालय सर्वेसर्वा रहा व्यक्ति यह आरोप लगा रहा था, इस कारण लिया कि वीपी सिंह के दावों में अवश्य ही सच्चाई होगी। अब यहाँ यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि वीपी ने जो बताया था वो सच था। राजीव गांधी ने सत्ता में रहते हुए एक दस्यु की भूमिका निभाई, यही बात बोफोर्स सौदे के मामले में भी हुई।
इस प्रकार इस चुनाव में वीपी सिंह की छवि एक ऐसे राजनीतिज्ञ की बन गई जिसकी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा पर कोई शक नहीं किया जा सकता था। उत्तर प्रदेश के युवाओं ने तो उन्हें अपना नायक मान लिया था। वीपी सिंह छात्रों की टोलियों के साथ साथ रहते थे। वह मोटरसाइकिल पर चुनाव प्रचार करते छात्रों के साथ हो लेते थे। उन्होंने स्वयं को साधारण व्यक्ति प्रदर्शित करने के लिए यथासंभव कार की सवारी से भी परहेज किया। फलस्वरूप इसका सार्थक प्रभाव देखने को प्राप्त हुआ। वीपी सिंह ने एक ओर जनता के बीच अपनी सत्यवादी की छवि बनाई तो दूसरी ओर घोटालेबाज कांग्रेस को तोड़ने का काम भी आरंभ किया। जो लोग राजीव गांधी से असंतुष्ट थे, उनसे वीपी सिंह ने संपर्क करना आरंभ कर दिया। वह चाहते थे कि असंतुष्ट कांग्रेसी राजीव गांधी और कांग्रेस पार्टी से अलग हो जाएं। उनकी इस मुहिम में पहला नाम था आरिफ मोहम्मद का। आरिफ मोहम्मद एक आज़ाद एवं प्रगतिशील विचारों के व्यक्ति थे। इस कारण वह चाहते थे कि इस्लामिक कुरीतियों को समाप्त किया जाना आवश्यक है। आरिफ मोहम्मद तथा राजीव गांधी एक दूसरे के बेहद करीब थे, लेकिन एक घटना ने उनके बीच गहरी खाई पैदा कर दी। दरअसल हुआ यह कि हैदराबाद में शाहबानो को उसके पति द्वारा तलाक देने के बाद मामला अदालत तक जा पहुंचा। अदालत ने मुस्लिम महिला शाहबानो को जीवन निर्वाह भत्ते के योग्य माना, लेकिन मुस्लिम कट्टरपंथी चाहते थे कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के आधार पर ही फैसला किया जाए। इस कारण यह विवाद काफी तूल पकड़ चुका था। ऐसी स्थिति में राजीव गांधी ने आरिफ मोहम्मद से कहा कि वह एक जोरदार अभियान चलाकर लोगों को समझाए कि मुस्लिमों को नया कानून मानना चाहिए और मुस्लिम व्यक्तिगत कानून पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। वीपी सिंह ने विद्याचरण शुक्ल, रामधन तथा सतपाल मलिक और अन्य असंतुष्ट कांग्रेसियों के साथ मिलकर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को अपना एक पृथक मोर्चा गठित कर लिया। इस मोर्चे में भारतीय जनता पार्टी भी सम्मिलित हो गई। वामदलों ने भी मोर्चे को समर्थन देने की घोषणा कर दी। इस प्रकार सात दलों के मोर्चे का निर्माण 6 अगस्त 1988 को हुआ और 11 अक्टूबर 1988 को राष्ट्रीय मोर्चा का विधिवत गठन कर लिया गया। प्रधानमंत्री के पद पर उन्नीस सौ नवासी का लोकसभा चुनाव पूर्ण हुआ। कांग्रेस को भारी क्षति उठानी पड़ी। उसे मात्र एक सौ सत्तानवे सीटें ही प्राप्त हुईं। विश्वनाथ प्रताप सिंह के राष्ट्रीय मोर्चे को 146 सीटें मिली।
भाजपा और वामदलों ने राष्ट्रीय मोर्चे को समर्थन देने का इरादा जाहिर कर दिया। तब भाजपा के पास छियासी सांसद थे और वामदलों के पास बावन सांसद। इस तरह राष्ट्रीय मोर्चे को 248 सदस्यों का समर्थन प्राप्त हो गया। वीपी सिंह स्वयं को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बता रहे थे। उन्हें लगता था कि राजीव गांधी और कांग्रेस की पराजय उनके कारण ही संभव हुई है। लेकिन चंद्रशेखर और देवीलाल भी प्रधानमंत्री पद की दौड़ में शरीक हो गए। ऐसे में यह तय किया गया कि वीपी सिंह की प्रधानमंत्री पद पर ताजपोशी होगी और चौधरी देवीलाल को उप प्रधानमंत्री बनाया जाएगा। प्रधानमंत्री बनते ही उन्होंने सिखों के घाव पर मरहम रखने के लिए स्वर्ण मंदिर की ओर दौड़ लगाई। विश्वनाथ प्रताप सिंह के ऐतिहासिक निर्णय। व्यक्तिगत तौर पर विश्वनाथ प्रताप सिंह बेहद निर्मल स्वभाव के थे और प्रधानमंत्री के रूप में उनकी छवि एक मजबूत और सामाजिक राजनैतिक दूरदर्शी व्यक्ति की थी। उन्होंने मंडल कमीशन की सिफारिशों को मानकर देश में बहुसंख्यक वंचित समुदायों की नौकरियों में हिस्सेदारी पर मुहर लगा दी। निधन 27 नवंबर 2008 को 77 वर्ष की अवस्था में वीपी सिंह का निधन दिल्ली के अपोलो हॉस्पिटल में हो गया।